बॉलीवुड की फिल्मों में छोटा मोटा रोल अदा करने वाली अभिनेत्री स्वरा भास्कर अपना ज़्यादातर वक्त सोशल मीडिया पर बिताती हैं। स्वरा अपने बयानों की वजह से हमेशा सुर्खियों में रहती हैं। एक्ट्रेस अक्सर कई मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखते हुए ट्विटर हैंडल पर पोस्ट भी शेयर करते रहती हैं। स्वरा भास्कर ने इस बार महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर की थी। जी हाँ, स्वरा भास्कर ने महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर ट्विटर पर ट्वीट करते हुए लिखा कि गांधी हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, और हैशटैग में स्वरा भास्कर ने लिख दिया गांधी जयंती। अब गांधी जी की पुण्यतिथि पर गांधी जयंती लिखने के बाद स्वरा भास्कर को जमकर ट्रोल किया जाने लगा। हालांकि स्वरा को जब पता चला कि उन्होंने आरएसएस को टारगेट करने के चक्कर में अपनी ही भयंकर बेइज्जती करवा ली है, तब उन्होंने उस ट्वीट को तुरंत डिलीट कर दिया। लेकिन तब तक लोगों ने उस ट्वीट का स्क्रीनशॉट ले लिया था और फिर स्वरा भास्कर के ज्ञान की धज्जियां सोशल मीडिया पर उड़ाई जाने लगी। दरअसल मोदी सरकार पर हमला बोलने के लिए स्वरा भास्कर अक्सर झूठी बातों का सहारा लेकर नेशनल चैनल पर पहुंच जाती हैं। उसका परिणाम ये होता है कि स्वरा भास्कर को नेशनल चैनल पर कई बार भारी बेइज्जती का सामना करना पड़ता है। अब यह कोई पहली बार नहीं था, स्वरा के साथ अक्सर ही ऐसा होता रहता है। पत्रकार प्रदीप भंडारी ने स्वरा भास्कर के ट्वीट को पोस्ट करते हुए लिखा कि गांधी हम शर्मिंदा हैं, पुण्यतिथि के दिन जयंती मनाने वाले अभी तक जिंदा हैं। स्वरा भास्कर ने ट्रोल होने के बाद अपने पुराने ट्वीट को डिलीट करते हुए लिखा कि गांधी हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, और हैशटैग में लिखा गांधी पुण्यतिथि। वहीं स्वरा के नए ट्वीट पर भी लोग उन्हें जमकर ट्रोल कर रहे हैं। जी हाँ, अब स्वरा के इसी ट्वीट पर उनका पुराना ट्वीट पोस्ट करते हुए एक यूजर ने लिखा, स्वरा हम शर्मिंदा हैं, तेरे दिमाग में अंडा है। हालांकि यह पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी पिछले साल गलवान के मामले में ऋचा चड्ढा के आपत्तिजनक ट्वीट पर स्वरा भास्कर ने अपना समर्थन दिया था। स्वरा भास्कर ने ऋचा चड्ढा को ट्विटर पर टैग करते हुए लिखा कि ऋचा चड्ढा तुम्हें ढेर सारा साहस और प्यार। बता दें कि ऋचा चड्ढा के ट्वीट का ढेरों बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने विरोध किया था। उस ट्वीट में ऋचा चड्ढा ने सेना के पराक्रम पर सवाल उठाया था, एक तरीके से भारतीय सेना को कायर साबित करने की कोशिश की थी। फिर लोगों ने सोशल मीडिया पर स्वरा भास्कर और ऋचा चड्ढा दोनों की वाट लगा दी। तो कुछ इस तरह से स्वरा भास्कर को एक बार फिर से मोदी, आरएसएस और भाजपा पर निशाना साधना भारी पड़ गया है। फिलहाल स्वरा भास्कर के इस नेशनल बेइज्जती पर आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।